Good morning student, we are live now. जल्दी से जुड़ जाइए सब। साउंड और वीडियो कैसा आ रहा मुझे बता देना। Good morning to all of you, good morning. आज हमें मॉर्निंग में आना पड़ा, सुबह भी अच्छा है पढ़ने के लिए, है ना, काफी अच्छा। उठते ही अगर जो सब्जेक्ट हम सबसे पहले पढ़ लें वही हमें याद रहता है सबसे ज्यादा। ठीक है, फटाफट से जुड़ जाओ सब। Good morning, good morning. उठ गए सब? हाँ, सुबह जल्दी उठ जाना चाहिए, ऐसा बोला जाता है। हेल्थ के लिए भी अच्छा होता है, दिमाग के लिए भी। बॉडी एंड माइंड सारे क्या रहते हैं, एकदम रिफ्रेश रहते हैं जल्दी उठ जाओ तो। थोड़ा योगा कर लिया, थोड़ा एक्सरसाइज कर ली, थोड़ा रनिंग कर ली, वॉकिंग कर ली, ठीक है। फिर उसके बाद पूरे दिन भर क्या रहता है, काम एंड कूल माइंड एकदम, भूख भी अच्छी लगती है। गुड मॉर्निंग बेटा, गुड मॉर्निंग। आ जाओ जल्दी से। हम्म, शुरू कर रहा हूँ मैं। आज हम ठीक टाइम पे आ चुके हैं, ठीक है। दो मिनट का टाइम दे रहा हूँ। हम्म, साउंड क्लियर है? हम्म, बोथ आर क्लियर, काफी बच्चों ने बोल दिया बोथ आर क्लियर, ठीक है। जल्दी से जुड़ जाओ सब। पहले कल का क्वेश्चन जो हमने दिया था उसका आंसर, ठीक है। आठ तीन पे मैं शुरू करूँगा, अभी एक मिनट और है। और बच्चों को इन्फॉर्म करना, लिंक शेयर कर देना, लिंक ज्यादा से ज्यादा शेयर कर दिया करो इस टाइम। अदर 11th के जो बच्चे हैं उनको भी भेज दिया करो, जो भी हैं आसपास स्कूलों से, किसी को भी हो जो पढ़ना चाह रहा हो, क्लास हमारी लाइव चलती है, वो भी सीख सकते हैं, ठीक है। जिसको सीखना हो, तो सीखने वाला अच्छा चाहिए और सिखाने वाले का अपना पूरा एफर्ट्स रहता है कि वो ज्यादा से ज्यादा सिखाए, जो है ना, सीखने के लिए तैयार रहा करो बस। कल का answer ten raise the power three, कल का आंसर आया सबका, एन टू कह रहे हैं, हम शुरुआत कर रहे हैं टेन रेज द पावर थ्री। इसके आगे क्या लिखेंगे वो भी लिख के दो। हम्म, इसके आगे क्या लिखा जाएगा?
हम्म ten raise power three आगे आंसर, काफी बच्चों का आंसर आ रखा है, सही है। आगे क्या लिख देंगे हम यहाँ पे, ठीक है, एक मिनट का टाइम फिर से दोबारा, चार पाँच बच्चों का आंसर आ रखा है। यहाँ पे इसकी यूनिट क्या लगेगी, ठीक है, क्योंकि सीजीएस में कन्वर्ट करना है इसलिए हमको पता है कि यहाँ पर जो N2 आएगा अगर उसकी मैग्नीट्यूड ten raise power three है तो उसकी यूनिट क्या हो जानी है, that is dyne. Dyne is the, dyne is the unit of the N2 जो अदर सिस्टम में सीजीएस में, ठीक है। क्वेश्चन सिंपल ही था, इसमें आप देखो सॉल्व करोगे तो जिन्होंने एफर्ट्स लगाए, जिन्होंने सॉल्व करने की कोशिश करी है, उनका आंसर आया है, ठीक है। और ये हम्म डाइन मुश्किल क्वेश्चन नहीं था, ठीक है। तो आप ये आपका जैसे ही हो जाता है तो हमारा ये पोर्शन कंप्लीट हो चुका है। अब हमारा है एप्लीकेशन थर्ड, मैं बता रहा हूँ आज, आज शुरुआत करेंगे, कल खत्म हो जाएगा एप्लीकेशन थर्ड, ठीक है। टू डिराइव रिलेशन बिटवीन और to create relation between, relation between various PQs, physical quantities, ठीक है। To derive relation between various physical quantity, और ये वेरी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। बड़ा जो क्वेश्चन रहेगा थ्री मार्क्स का वो इस वाले एप्लीकेशन से आएगा, ठीक है। और जो सेकंड एप्लीकेशन है उससे क्वेश्चन कम रहेंगे, बट इससे ज्यादा हो सकते हैं क्वेश्चन, ठीक है। गुड मॉर्निंग, गुड मॉर्निंग, जल्दी से जुड़ जाते हैं, है ना, आ जाओ सब फटाफट से, ठीक है। अब देखो थर्ड एप्लीकेशन ये किस पर बेस्ड है, हमने बताया था कि हर कोई ना कोई जो है एप्लीकेशन, जैसे सेकंड के लिए बेस करा था उसके लिए हमने बनाया था कि N one U one equal to N two U two, ठीक है, ये उसका बेस बना था, ठीक है। अब इसमें क्या है कि जो इस वाले एप्लीकेशन को सॉल्व करने के लिए जो फैक्ट है, ये किस फैक्ट पर बेस्ड है, होमोजेनिटी प्रिंसिपल पे, याद रखना, क्योंकि होमोजेनिटी प्रिंसिपल में हम क्या करते हैं, अगर कोई इक्वेशन लिख दिया सपोज हमने, जैसे हमने लिख दिया kinetic energy equal to half M V square, ये लिख दिया अगर, ठीक है। अब ये हमने लिख दिया है तो होगा क्या, होमोजेनिटी प्रिंसिपल हमको ये बताता है कि सेम काइंड की जो फिजिकल क्वांटिटीज होती है उनकी डायमेंशंस कंपेयर करी जा सकती है। ऐड और सब्सट्रैक्ट तो होती हैं, जिन फिजिकल क्वांटिटीज की डायमेंशन सेम रहेगी वो ऐड और सब्सट्रैक्ट तो हो ही सकते हैं, साथ में क्या भी हो सकते हैं, कंपेयर भी हो सकते हैं। तो जो कंपैरिजन वाला जो फैक्ट था वो अब जाके इस प्रॉपर्टी और इस एप्लीकेशन का बेस बन गया। टू कंपेयर सेम काइंड की जो डायमेंशनल फ़िज़िकल क्वांटिटीज होती हैं, जिनकी डायमेंशन सेम होती है, वो फ़िज़िकल क्वांटिटीज क्या हो सकते हैं? कंपेयर। ठीक है, तो ये इसका बेस बन चुका है। Good morning, good morning, a very good morning to all of you. हम्म, ठीक है, काफी बच्चे जुड़ चुके हैं ना, बढ़िया है, आंसर देते रहना आप। तो देखो फैक्ट हमने बता दिया, होमोजेनिटी प्रिंसिपल पर बेस्ड है, ठीक है, कि सेम काइंड की जो फ़िज़िकल क्वांटिटी है जिनकी सेम काइंड की डायमेंशंस होती हैं वो कंपेयर हो सकती है। अब इसको देखो एग्जांपल देंगे हम, हम डायरेक्ट शुरू करेंगे एग्जांपल से। आखिर क्या मेथड है, क्या और कौन से स्टेप आप इसमें फॉलो करोगे और पहली कौन सी इक्वेशन हम ड्राइव करना चाहते हैं। ठीक है, मैं यहाँ पे कुछ इक्वेशन लिख देता हूँ कि हम किन किन को ड्राइव कर सकते हैं या किन को आप बताओगे कौन सा हम ड्राइव करें पहले। ठीक है, मैं यहाँ पे लिख देता हूँ जैसे kinetic energy equal to half M V square, first that is first है, और सेकंड है F equal to M A. ठीक है, ये दोनों आपके लिए पता है। देखो काइनेटिक एनर्जी का फॉर्मूला नाइन्थ से और स्टार्टिंग से पढ़ते आए हैं, half M V square, M mass है, we velocity है या स्पीड है, F equal to M A, mass and acceleration. तो इन दोनों में से कौन सा ड्राइव करें, फर्स्ट सेकंड, प्रायोरिटी बेस पे हम उसको ड्राइव करके देंगे। और कैसे ड्राइव करते हैं उसका एक मेथड है। तो इन दोनों में से कौन सा ड्राइव करूँ, फर्स्ट सेकंड, फटाफट से सेकंड फर्स्ट। हाँ, एक साथ दस दस बारह कमेंट आ जाए तो हमें पता चल जाएगा कौन सा वाला ड्राइव करके दे। एग्जाम्पल फर्स्ट है हमारे पास, ठीक है, करेंगे दोनों ही, बट पहला कौन सा करें ये आप पे छोड़ रहा हूं मैं। सेकंड लिख रहे हैं सर, फर्स्ट सेकंड, ठीक है। हम्म, F equal to M A बोला जा रहा है ज्यादा, तो हम F equal to M A ही कर लेते हैं। ठीक है, सेकंड वाला, सेकंड मिक्स्ड है, दोनों में फिफ्टी फिफ्टी है, ठीक है, कमेंट में। तो अब देखो इसमें हम क्या करेंगे। हाँ, तो फर्स्ट में देखो हम हमको अभी सिर्फ इतना बोला रहा, देखो क्वेश्चन में बोला रहेगा कि इफ, देखो क्वेश्चन कैसे बनेगा, if force हमारा टारगेट होगा। अब मैं यहाँ पे लिख देता हूँ हम क्या करेंगे। देखो if force capital F depends on, depends on mass small m and acceleration, acceleration small a produced in, produced in object, ठीक है, object, find expression for, expression for force F, ये इस तरीके से क्वेश्चन रहेगा, ठीक है। अभी स्टेटमेंट ये क्वेश्चन बना हुआ है, तो इस क्वेश्चन में कहीं पर ये नहीं लिखा हुआ है कि F equal to M A बताओ। ऐसी कोई भी फॉर्मूला या कोई भी क्वेश्चन जो हमको पता है वो नहीं दी रहेगी, हमने उसको ड्राइव करके देना है। किसकी हेल्प से? थर्ड एप्लीकेशन की हेल्प से। तो अब वो तो हमें पता है कि अगर वो F, यहाँ पे बता रहा हूँ, अगर वो F, M और A में रिलेशन बता रहा है तो आपको तो पता है F equal to कितना होना है, M A। Final answer यही आएगा। बट कैसे आएगा उसके लिए हम कुछ स्टेप्स लगाएँगे, ठीक है। तो अब स्टेप वाइज हम चलेंगे इसमें, ठीक है। फर्स्ट क्या रहेगा स्टेप, सेकंड क्या रहेगा, देखते रहना, ठीक है। हम्म, शुरू कर रहे हैं, हाँ ठीक है। तो आप क्वेश्चन को पढ़ोगे, वही क्वेश्चन पढ़ो पहले। पहला स्टेप रहेगा क्वेश्चन पढ़ना, बहुत कंपलसरी स्टेप है, मैंडेटरी। फर्स्ट क्वेश्चन को पढ़ा हमने, फिर देखा कि किसके लिए एक्सप्रेशन मांगा जा रहा है, एक्सप्रेशन फॉर फोर्स। पहला देख लिया एक्सप्रेशन फॉर फोर्स चाहिए, फोर्स का एक्सप्रेशन चाहिए। दूसरा, जिसका एक्सप्रेशन चाहिए वो किन किन क्वांटिटी पे डिपेंड कर रहा है, ठीक है। जिसका एक्सप्रेशन चाहिए वो किस क्वांटिटी पे डिपेंड कर रहा है, तो उसके लिए हम देख रहे हैं कि देखो फोर्स एफ डिपेंड्स ऑन, पहला किस पे कर रहा है, मास ऑफ द ऑब्जेक्ट। तो यहाँ पर आप वही लिखोगे कि फोर्स एफ एस एफ पहले डिपेंड, उसके लिए आप प्रोपोर्शनलिटी का साइन बनाओगे, डिपेंड्स मास लिख दोगे एम, ठीक है, और उसकी पावर बना के लिख दोगे ए। स्टेप ध्यान रख लेना, ठीक है। अब ए तो इसमें आ जाएगा, तो चलो इसमें हम एक्स भी लिख सकते हैं, एक्स, एक्स वाई जेड में, ठीक है। इसको बना लेंगे हम इक्वेशन फर्स्ट, ध्यान रखना। पहला स्टेप होगा जिसका एक्सप्रेशन है वो किस पे डिपेंड कर रहा है, तो यहाँ पर हम देख रहे हैं कि फोर्स डिपेंड्स ऑन मास, ठीक है। तो पहला आ गया एफ, प्रोपोर्शनलिटी का साइन, एम की पावर एक्स, एक्स आप खुद लिख रहे हैं अपनी तरफ से, ठीक है, अपनी तरफ से ला रहे हैं एक्स। फिर दूसरा देखा कि force F depends on acceleration A, ठीक है, तो force is directly proportional to किसके, एक्सेलरेशन ए बना दिया और उस पर लिख दिया हमने वाई, और इसको इक्वेशन नंबर ले लिया टू, क्योंकि जिसका एक्सप्रेशन निकालना है वो दो ही क्वांटिटी पे डिपेंड कर रहा है। अगर कोई तीसरी क्वांटिटी भी होती तो एक और इक्वेशन आ जाती, F is directly proportional to कुछ भी रेडियस, कुछ भी डेंसिटी वगैरह जो भी है वो तीसरे में आ जाता है, लेकिन दो ही क्वांटिटीज हैं तो दो ही पे रुक जाएँगे, ठीक है। पहला स्टेप खत्म हो चुका है, देखो फर्स्ट स्टेप ओवर हो चुका है, ये इसका पहला स्टेप रहेगा, ठीक। आप देखोगे जिसका एक्सप्रेशन निकालना है वो क्वांटिटी किस पे डिपेंड कर रही है, ओके। हाँ, अब देखो नेक्स्ट टॉपिक इसमें या नेक्स्ट स्टेप क्या लगेगा। अब आप इन दोनों को क्या कराओगे, एक साथ लिखोगे फ्रॉम फ़र्स्ट एंड सेकंड, दोनों को एक साथ कैसे लिखेंगे? फोर्स एम के डिपेंड कर रहा है, फोर्स एक्सेलरेशन पे डिपेंड कर रहा है, तो force is directly proportional to M X A Y, ठीक है। अगर दो इक्वेशनों से रिजल्ट आ रहा है तो आप क्या करेंगे, एफ डायरेक्टली प्रोपोर्शनल या डिपेंड्स आएगा एम एक्स ए वाई, इन दोनों को एक साथ लिख दिया ऐसे। सबके लिए यही होना है, यही स्टेप हम आगे बढ़ते रहेंगे। अब देखो प्रोपोर्शनलिटी का साइन हटेगा, अगर प्रोपोर्शनलिटी का साइन हटेगा तो आप एक कांस्टेंट इंट्रोड्यूस करोगे, that is capital K, equal मारोगे। देखो ये प्रोपोर्शनलिटी का साइन हटा के जैसे हम इक्वल लिखते हैं तो एक कांस्टेंट इंट्रोड्यूस करते हैं, ये हमेशा याद रखना। तो M X A Y, that is equation number three, ठीक है। और यहाँ पे लिख देंगे के क्या है यहाँ पे, डायमेंशनलेस, डायमेंशन लेस कांस्टेंट, ठीक है। ए को हम क्या बोलेंगे, डायमेंशनलेस, ओ के को डायमेंशनलेस कांस्टेंट। ये स्टेप टू आपका यहाँ तक ओवर हो जाता है, ठीक है। यहाँ तक ओके, यस नो फटाफट से, यस नो एक अच्छे से समझा करो, उसके बाद आपके लिए पूरे रास्ते खुल जाएँगे, ठीक है। अभी हम सिर्फ क्या कर रहे हैं, एक दरवाजे को हम खोल रहे हैं बस, ठीक है। ये दरवाजा खुला, उसके बाद आप आराम से क्या कर सकते हैं, अंदर जा सकते हैं। ये पूरी एप्लीकेशन आप इजीली लर्न कर सकते हैं। यस नो फटाफट से, हम्म, सब ध्यान दे रहे हैं, ठीक है। अगला पॉइंट देखो, थर्ड स्टेप, फर्स्ट स्टेप आ गया, सेकंड स्टेप आ गया। अब हम करेंगे इक्वेशन थर्ड में जितनी भी क्वांटिटीज है, इक्वेशन थर्ड में जितनी भी फिजिकल क्वांटिटीज यूज हुई है उन सब की डायमेंशनें लिखनी है, ठीक है। तो अब हम यहाँ पे लिखेंगे write down, write down dimensions, dimension of all terms और physical quantity in equation third, ठीक है। इक्वेशन थर्ड में हम क्या करेंगे, जितने भी, ये क्या है देखो, फोर्स, के तो डायमेंशन लेस है, इसकी कोई डायमेंशन नहीं, मास है, एक्सेलरेशन है। डायमेंशन बताने के लिए तैयार हो जाओ फटाफट से, ठीक है। तो सबसे पहले देखो एफ फोर्स की डायमेंशन कितनी आ जाएगी, M L T minus two, ऐसे इसको क्या कर दो ब्रैकेट में वन, स्क्वायर ब्रैकेट में, कुछ नहीं तो वन वन तो है ही, M one L one T minus two. ये किसकी डायमेंशनल फॉर्मूला है, फोर्स का, लेफ्ट हैंड साइड की तरफ, इक्वल टू के का कोई डायमेंशन नहीं होगा तो हम यहाँ पे इसका डायमेंशनल फॉर्मूला नहीं लिखेंगे के का, किसका लिखेंगे, मास का। मास का कितना होता है देखो, एम ठीक है, एम की पावर कितनी बनेगी यहाँ पे, एक्स। ध्यान देना, मास का डायमेंशनल फॉर्मूला लिखा, अगर कोई और क्वांटिटी होती तो उसकी पावर एक्स आ जाता। फिर एक्सेलरेशन का देखो, एक्सेलरेशन का कितना आएगा, that is L T minus two, L T minus two आएगा, इसकी पावर कितनी आ जाएगी, वाई। ठीक है, यहाँ तक क्लियर है सब। तो हमने क्या करा, ये हमारा थर्ड स्टेप है, ठीक है, ये हमारा थर्ड स्टेप रहेगा। इसमें हम क्या करेंगे, write down the dimension of all terms या all physical quantities in equation third. Yes no? Hmm, sound और वीडियो क्लियर है? हम्म, बने रहना बस वीडियो में, हम्म, देखते रहो, ठीक है। आप देखो नेक्स्ट स्टेप क्या होगा, इधर तो यही रहेगा, इस स्टेप को थोड़ा सा अभी और चलाएँगे आगे, माइनस टू, ठीक है, इक्वल टू। अब देखो आपने क्या करने हैं, पावर्स को अलग-अलग लिखना है। एम एल टी की पावर्स कलेक्ट करेंगे। देखो यहाँ पर तो बहुत कम टर्म्स आई है, एम बी ए की बार है, एल बी ए की बार है, टी बी ए की बार है। कई बार क्या होगा कि इधर की साइड, राइट हैंड साइड में जब हम और रिलेशंस ड्राइव करेंगे तो इधर एम दो तीन बार हो सकता है, एल भी दो तीन बार हो सकता है, टी भी दो तीन बार ही हो सकता है। तब हमें उनकी पावर को क्या करना होता है, कलेक्ट करना होता है, ठीक है। तो देखो यहाँ पर देखो एम कितनी टाइम है, एम की पावर कितनी आ रही है, सिर्फ एक है, एक्स। तो एम पे एक्स लगा के एक साथ बंद कर दो बस इसको, ठीक है। फिर एल देखो, एल पे कितनी पावर आ रही है, सिर्फ एल, ये जो वाई है ये एल को भी मिलेगा और टी माइनस टू दोनों को मिल जाएगा, वाई और ये। तो एल इक्वल टू कितना, एल पे कितनी पावर लिख दूँ, वाई, ठीक है, एल पे पावर कितनी आ जाएगी, वाई। एंड फाइनली जो टी है, देखो इस टी पे पावर कितनी है, माइनस टू, और इस पूरे की टर्म का पावर कितना है, वाई। तो ये वाई किसके साथ मल्टीप्लाई हो जाएगा, टू के साथ, तो माइनस टू वाई, ठीक है। हमने क्या करा, एम एल टी की पावर्स जो भी थी उनको अलग-अलग कलेक्ट करके अलग-अलग स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर लिख दिया है, ठीक है। तो जब आप ये कर लोगे तो आपका थर्ड स्टेप हो जाता है over. First step, second step, third step, इन्हीं स्टेप्स पे हम एक अगला एग्जांपल भी करेंगे बाद में, उसमें आप देखते रहना कैसा होगा, ठीक है। हम्म, अब आता है फोर्थ स्टेप। अब फोर्थ स्टेप में करते हैं to compare power of MLT, to compare या on comparing powers of powers of M L T both side. अब दोनों तरफ हम पावर को क्या कराएँगे, कंपेयर कराएँगे। तो देखो पावर कंपेयर करो, देखो इधर राइट हैंड साइड में और लेफ्ट हैंड साइड में, राइट हैंड साइड में m की पावर कितनी है, x, और इधर कितना है देखो m की पावर वन। तो यहाँ पे जो पहला आंसर आएगा आपका, ये जो फर्स्ट आएगा दैट इज डायरेक्ट कंपैरिजन करके m और m की पावर टू कंपेयर या on comparing m both side, तो बेस सेम है तो पावर देखो इधर x है उधर वन है, तो यहाँ पे x इक्वल टू कितना आ जाएगा वन। जैसे ही x का आंसर आ जाए, देखो x तुम लेके आए थे, जो चीज आप लेके आए हो x और y आपने लाए हैं, तो आप ही उनका क्या बताओगे, आंसर बताओगे, ठीक है। तो x इक्वल टू कितना हो जाएगा वन, ठीक है। फिर आए आप दूसरे में, अब हमें एक y भी था तो y भी आप ही लाए हैं, तो y का आंसर भी चाहिए। तो अब हम L को कंपेयर कराएँगे, देखो m को कंपेयर कराया तो x इक्वल टू वन आ गया, L को कंपेयर कराया तो y इक्वल टू कितना आ जाएगा, L की पावर y, L की पावर वन, तो y इक्वल टू कितना आ जाएगा वन, बस कंप्लीट। अब हमें t को कंपेयर करने की जरूरत नहीं है, क्यों नहीं है, क्योंकि y हमारे पास आ चुका है, नहीं तो t को कंपेयर कराओगे ना तो भी आंसर यही आएगा। देखो minus two y minus two, minus two y minus two करके जब कंपेयर करेंगे तो y इक्वल टू अगेन क्या आ जाएगा वन। जब आप x y और ऐसी अगर इसमें थर्ड भी होता अगर कोई डिपेंडेंसी, उसको हम z लिख देते, तो आपने क्या करना है, x y और z की क्या निकालनी है वैल्यूज, ठीक है। X y z की वैल्यूज निकालोगे और अब इन वैल्यूज को आप कहां पे रख दोगे, सीधे इक्वेशन नंबर थर्ड में। तो अब यहाँ पे लिख देंगे substituting x y in equation third, ठीक है। इक्वेशन थर्ड में ये लास्ट स्टेप है, एक्स वाई जेड या एक्स वाई की वैल्यू निकालने के बाद अब हम एक्स वाई को यहां रख देंगे। तो देखो कितना आ जाएगा, F equal to K M one A one, simple, ठीक है। अब यही चीज आप इतना भी छोड़ दोगे तो यहां भी तक भी आपको क्या मिल जाएगा, पूरे मार्क्स मिल जाएंगे, क्योंकि डायमेंशनल एनालिसिस की ये एप्लीकेशन या डायमेंशनल एनालिसिस के की वैल्यू को प्रिडिक्ट नहीं कर सकता या इसकी ये वाली वैल्यू के को नहीं बता सकता। तो अगर आप इतना भी छोड़ दें तो भी ठीक है, या फिर आप ऐसे लिख ले कि but from experiment, from experiment k equal to one लिख के तो एफ इक्वल टू कितना लिख सकते हैं आप, एम ए, ठीक है। ये कंप्लीट हो जाता है। यस नो फटाफट से।
आ गया है आंसर, ठीक है, कंप्लीट हो चुका है, देख लो एक बार। स्टेप नंबर फर्स्ट में आप देखेंगे, पहले आप देखोगे एक्सप्रेशन किस टर्म का या किस क्वांटिटी का पूछा हुआ है, पहला स्टेप। अब देखोगे वो क्वांटिटी किस किस पे डिपेंड कर रही है, आप उनको इस तरीके से लिखोगे। पावर आप X Y Z A B C कुछ भी ले सकते हैं, ठीक है, एक्स वाई जेड ठीक रहते हैं ज्यादातर, ठीक है। अब दूसरे किस पे डिपेंड करा फोर्स ने, एक्सेलरेशन पे, तो दूसरी टर्म आ गई। अगर तीसरा भी होता, suppose force is directly proportional to radius होता, तो यहाँ पे जेड लिख के आप थ्री कर देते, बट ऐसा नहीं है, ठीक है। अभी हम ये भी देखेंगे कि तीन से ज्यादा डिपेंडेंसी जो होती है वो उसको सॉल्व नहीं कर पाता, वो रिलेशन नहीं बता जिसमें कोई physical quantity more than three quantity पे डिपेंड कर रही हो, वो लिमिटेशंस हैं, वो हम अब जब ये फाइनल होता रहेगा तब आ जाएगा, ठीक है। फिर आप क्या करेंगे, इन दोनों को एक साथ लिख के एक थर्ड इक्वेशन बना देंगे। अब इस थर्ड इक्वेशन में दोनों तरफ का डायमेंशनल फॉर्मूला, जो भी फिजिकल क्वांटिटीज है उनकी डायमेंशनल फॉर्मूला लिख लेंगे, हमने लिखा। फिर राइट हैंड साइड में जो एम एल टी थे उनकी पावर्स को कलेक्ट करा, एम की पावर को सेपरेट, टी की पावर को सेपरेट, एल की पावर को सेपरेट। फिर एम एल टी की पावर्स बोथ साइड हमने जो थी वो कंपेयर करी, इधर एम की पावर क्या है, इधर क्या है, कंपेयर करके एक्स इक्वल टू वन, इधर एल की पावर क्या है, इधर क्या है, कंपेयर करके वाई आ गया। अगर जेड भी होता तो जेड भी आ जाता। फिर इन एक्स वाई को हम डायरेक्ट सब्स्टिट्यूट कर देंगे इक्वेशन थर्ड में, हमारे पास आंसर आ जाएगा। ओके, हम्म, नेक्स्ट क्वेश्चन हम डिस्कस करने वाले हैं, ये हो चुका है, ठीक है। तो इस एग्जांपल में किसी को कोई प्रॉब्लम थी? आप इन्हें लगभग 50% से ज्यादा बच्चों ने बोला था सर ये वाला एग्जांपल, तो जो दूसरा वाला है वो मैं आपके लिए छोड़ रहा हूँ। फिर कौन सा, वो आप ड्राइव करके दे दोगे मुझे, ठीक है, उसको सॉल्व करेंगे, ठीक। अगर मैं यहाँ पे लिखूं क्वेश्चन तो ये तुम्हारे लिए, ये मैं हटा दूंगा, मैं इसके बाद एक और करा दूंगा बस, हाँ वो मैं अलग से कराऊंगा जो इंपॉर्टेंट है। ये मैं अब होमवर्क दे रहा हूँ, क्या है कि if the kinetic energy of an object depends on, depends on mass small m of object and its velocity small v, then find expression Expression for kinetic energy. आज सिंपल क्वेश्चन दे रहा हूं, कल थोड़ा सा इसमें एडवांस क्वेश्चन दिया जाएगा। देखो ये है क्वेश्चन, इसको नोट कर लेना, वीडियो दोबारा देखोगे तो ये क्वेश्चन आपको दिख जाएगा, ठीक है। आपके लिए क्वेश्चन, ठीक है। हम्म, इसको मैं हटा देता हूं, ये आपके लिए क्वेश्चन है आज प्रैक्टिस के लिए। उसी मेथड से जो आपको क्या बता रखे हैं, स्टेप्स बता रखे हैं, उन्हीं से हम इसको सॉल्व करेंगे, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखो, क्वेश्चन नंबर थर्ड या एग्जांपल नंबर थर्ड, और ये इंपॉर्टेंट है। मैं लिख रहा हूं यहाँ पे, इफ, ध्यान देना, if the centripetal, centripetal force capital F depends on mass small m, velocity small v or and, and radius small r of circular orbit, then find expression, expression for centripetal force, ठीक है। क्वेश्चन आ चुका है आपके सामने, ठीक है। सेंट्रीपिटल फोर्स क्या है, फिलहाल ये टर्म हम इंट्रोड्यूस करेंगे आगे चैप्टर नंबर फोर फाइव में, बट अभी आप इतना समझ लेना कि सेंट्रीपिटल फोर्स होता क्या है। जैसे कोई ऑब्जेक्ट है, ठीक है, ये सर्कुलर पाथ है, कैसा पाथ है, सर्कुलर पाथ, और कोई ऑब्जेक्ट अगर यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन में, देखो uniform circular motion known term है, नाइन्थ क्लास में भी था, ओके। तो अगर कोई ऑब्जेक्ट एक यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन में या सर्कुलर मोशन में है, तो अगर ये सेंटर है तो इस ऑब्जेक्ट पे जिसका मास m है और इसकी वेलोसिटी अगर v है और ये एक ऑर्बिट में घूम रहा है, सर्कुलर ऑर्बिट में जिसकी रेडियस r है, तो इस ऑब्जेक्ट पर अंदर की तरफ कोई एक फोर्स लगता है टुवर्ड्स द सेंटर। तो centripetal force is a kind of force acts on an object moving in circular orbit towards the directed towards the center of the orbit, ठीक है। क्यों ये क्लियर है, डेफिनेशन क्लियर है। बाद में हम इसका डेरिवेशन भी करेंगे, इसको ड्राइव भी करेंगे अलग से। अभी हमने डायमेंशन की हेल्प से एक्सप्रेशन निकाला, ठीक है। तो सेंट्रीपिटल फोर्स समझे आप, ऐसा फोर्स होता है कि अगर कोई ऑब्जेक्ट किसी सर्कुलर ऑर्बिट में घूम रहा है ना, कोई ऑब्जेक्ट ऐसे घूम रहा है, तो अगर यहाँ पे उसका सेंटर है, अगर वो ऐसे घूम रहा है, यहाँ पे सेंटर है, तो फोर्स उसको किधर की तरफ लगेगा, टूवर्ड्स इट्स सेंटर, ताकि वो और जो ऑब्जेक्ट है वो पाथ में बना रहे, सर्कुलर ऑर्बिट में बना रहे, इधर उधर ना जाए। जैसे अर्थ है, अर्थ सन के अराउंड रोटेट कर रही है ना, तो अर्थ पर किधर, टूवर्ड्स द सन क्या वर्क कर रहा है, एक centripetal force. Gravitational force of attraction तो है ही, बट वही अट्रैक्शन फोर्स प्रोवाइड करा रहा है उसको सेंट्रिपिटल फोर्स। इसलिए अर्थ क्या बनी रहती है, सन के अराउंड एक ही ऑर्बिट में फिक्स्ड, लाखों करोड़ों सालों से घूमती हुई है। ठीक है, तो देखो अब इसका एक्सप्रेशन कैसे तैयार करेंगे हम। सबसे पहले अपने स्टेप शुरू कर दो, एक्सप्रेशन खुद आ जाएगा। देखो पहला स्टेप, जिनके पास रफ कॉपी है ध्यान देना तुरंत। फर्स्ट स्टेप में हमने क्या बोला रखा है, step first, centripetal force F directly proportional mass के, force depends on mass, velocity v and radius r of circular orbit. ठीक है, तो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल तो m की power x, equation number first, force F directly proportional to velocity v की power y, equation number two, x y z आप इंट्रोड्यूस करेंगे और आप ही उनके आंसर भी लाएँगे। And last is F is depends on radius of circular orbit, that is z, equation number third. बना दी हमने। सेंट्रिपिटल फोर्स किस किस पे डिपेंड करता है, देखो हमने लिख दिया है सेंट्रिपिटल फोर्स, इसको आप एफ सी करके भी लिख सकते हैं, बट एफ चल जाएगा। यहाँ तक क्लियर है? हम्म। अब हमारा जो ये फर्स्ट स्टेप है, फर्स्ट स्टेप खत्म। सेकंड स्टेप में मैंने क्या बताया था, इन तीनों इक्वेशनों को एक साथ लिख दो। ठीक है, तीनों इक्वेशनों को एक साथ कैसे लिखेंगे, F is directly proportional to M X V Y R Z. ठीक है, और F के बाद अब प्रोपोर्शनलिटी का साइन आप हटाओगे तो इक्वल का साइन लगाओगे और K लिख दोगे, that is M X V Y R Z, equation number third. K को हमेशा क्या बोलोगे, डायमेंशनलेस कांस्टेंट। K को इंट्रोड्यूस करा है, that is dimensionless constant. अगर नहीं भी लिख रहोगे तो चल जाएगा, K को ले आओ और K क्या है, ऑटोमेटिकली डायमेंशनलेस कांस्टेंट। ओवर हो चुका है, हाँ बस 10 मिनट और क्लास खत्म होने में, और 10 मिनट ही काफी हमारे लिए पूरा एग्जाम्पल को बताने के लिए। तो फर्स्ट स्टेप ओवर हो गया, सेकंड स्टेप ओवर हो गया। थर्ड स्टेप क्या था, थर्ड स्टेप है हमारे पास write down dimensions dimensions of all terms और physical quantities both side both side लिखो, सबसे पहले देखो इधर आया। नई टर्म बताई ना सेंटिपिटल फोर्स बस सेंटिपिटल फोर्स भी क्या होता है? फोर्स ही होता है, ठीक है? तो डायमेंशन शुरू करते हैं सबसे पहले। सेंटिपिटल फोर्स सेंटिपिटल लगने के बाद ऐसा नहीं है कि कुछ नई डायमेंशन बन जाए, वो फोर्स ही है। तो फोर्स की डायमेंशन क्या आ जाएगी? M L T minus two ये पहला लेफ़्ट हैंड साइड में वन वन करके लिख दिए, ठीक है? सबसे पहले अब इधर आए के की कोई डायमेंशन नहीं है, मास एम है तो एम के कितना आ गया? एम की पावर पूरा कितना ले लिया हमने? एक्स, ठीक है? दूसरा है वेलोसिटी, तो दूसरे में आएगा L T minus one, power कितनी है इसकी? वाई, ठीक है? And third is R, R is the radius, radius का क्या होगा डायमेंशनल फॉर्मूला? रेडियस होती है लेंथ, तो लेंथ के लिए तो हम क्या यूज करते हैं? एल, और ये कितना आ गया देखो जेड, ठीक है? तो हमने सारे जो क्वांटिटीज थी सबकी डायमेंशन लिखी। अगला स्टेप क्या होता है, हम राइट हैंड साइड में एम एल टी की पावर को सेपरेटली क्या कर लेते हैं, कलेक्ट कर लेते हैं सेपरेटली। तो इधर तो वही रहेगा M one L one T minus two equal to, देखो एम सिंगल है, एम एक ही है, इधर राइट हैंड साइड में एम सिंगल है, तो एम के साथ कितना आ जाएगा एक्स, एक साथ बंद कर दिया, ठीक है। फिर आएगा हमारे पास एल, अब एल पे ध्यान देना, एल को एक ये वाई भी मिलेगा, ये वाला वाई इस एल को भी मिलेगा, और इस एल के साथ ये जेड भी है, तो एल के साथ वाई भी है, एल के साथ जेड भी है। तो जब बेस सेम हो जाएँगे और वाई और जेड दोनों को मिल जाएगा, या तो फिर अलग से ऐसा करो कि इसको भी वाई दो, इसको वाई दो, फिर एल बाद में, लेकिन हम यहीं पे देख लेंगे। एल के साथ वाई है तो वाई पॉजिटिव का है तो पॉजिटिव, यहाँ पे वन था ना, फिर एल के साथ जेड भी है plus Z, Y plus Z, bracket close, ठीक है। अब बचा हमारे पास टी फाइनल, तो टी की पावर कितनी है, टी की पावर ये y इस माइनस वन के साथ जाएगा तो माइनस वाई, समझ लेना हमने पावर्स को कलेक्ट कर लिया है एम एल टी की सेपरेटली। अब हमारे पास जो लास्ट स्टेप होगा वो स्टेप में हम क्या करेंगे, ये स्टेप थर्ड है, ध्यान देना ये थर्ड है, first second third step. Fourth step में अब, अब हमने जब पावर्स अलग कर लिए, अब कंपेयर कर लो, ठीक है। हम्म, टू कंपेयर अब आ जाएगा on comparing ऑन कंपेयरिंग पावर्स, बहुत से बच्चों का आंसर आ चुका है। Powers of M L T both sides, ठीक है। ऑन कंपेयरिंग पावर, सबसे पहले m की पावर कंपेयर करो। देखो m इधर x लेके है, इधर का m 1 लेके है, तो यहाँ पर हम क्या लिख देंगे, x इक्वल टू वन। आया आंसर सबका, x equal to one, okay. Hmm, x one आया है, ठीक है। अगला जो अब नेक्स्ट है, ठीक है, L की पावर को कंपेयर करो। देखो L की पावर को कंपेयर करो तो L की पावर इधर कितनी है, y plus z, y plus z इधर कितना है, इक्वल टू वन। अब देखो ये आंसर नहीं है, इसमें दो अननोन टर्म्स हैं, y and z, ठीक है, तो ये आंसर नहीं है। तो जहाँ जिस एक नई इक्वेशन बन के आ गई, आप उसको नई इक्वेशन नाम दे देना, इक्वेशन नंबर फोर। ये मैं बता रहा हूँ, वैसे तो आप इसको शॉर्ट में भी कर सकते हो जल्दी से, आप पहले टी को कंपेयर करवा लो, ठीक है। अब ये आंसर नहीं दे रही है इक्वेशन, तो हम इसको एक लीनियर इक्वेशन में डाल देंगे या एक जनरल एक इक्वेशन लिख देंगे। फिर हम किसको कंपेयर करेंगे अब, नेक्स्ट टी को, शायद वहाँ से कुछ आंसर आ जाए, इन दोनों में से एक की एक का वैल्यू आ जाए तो हम वहाँ पे सब्स्टिट्यूट कर देंगे। अब टी को कंपेयर कराओ, देखो यहाँ पे टी कितना है, माइनस वाई इक्वल टू, इधर टी कितना है, माइनस टू, ठीक है। टी इधर माइनस वाई है, टी इधर माइनस टू है, माइनस से माइनस कैंसिल हो गया तो बच्चों कितना बचा, वाई इक्वल टू टू। काफी बच्चों का आंसर आया वाई इक्वल टू टू, ठीक है। हाँ, तो y इक्वल टू टू हो गया। अब ये y इक्वल टू टू जिसका आंसर आ रहा है वो मैं एक स्क्वायर ब्रैकेट में बंद कर दे रहा हूँ, एक रेक्टेंगल वाले ब्रैकेट में क्लोज कर दिया ऐसे, ठीक है, क्योंकि ये आंसर है, x हमें डिजायर्ड था, रिक्वायर्ड था, x की वैल्यू अलग चाहिए, y की वैल्यू अलग चाहिए, z की अलग चाहिए, तभी हम उनको कहाँ रखेंगे, इक्वेशन थर्ड में रख देंगे। तो फिर कितना हो गया, आप देखो अब इन दोनों की हेल्प से क्या हम इस वाले से z की वैल्यू नहीं निकाल सकते। देखो y आ चुका है, यहाँ पे रख दो, तो फ्रॉम फोर्थ इक्वेशन y की जगह में कितना रख दो, two plus z equal to one, तो z equal to one minus two, तो z इक्वल टू आप कितना ले लेंगे, माइनस वन। कुछ चीजें मैथ्स की हल्की फुल्की कैलकुलेशंस जरूर यूज होंगी फिजिक्स में, बच नहीं सकते है ना, मैथ्स के बिना तो काम चलेगा ही नहीं, और वो भी इतना ज्यादा नहीं है, कैलकुलेशन हल्की फुल्की होती है, ठीक है। तो हमारे पास देखो x की वैल्यू आ चुकी है, y की वैल्यू आ चुकी है, z की वैल्यू आ चुकी है। अब आपने क्या करना है, लास्ट स्टेप में substituting, substituting x y z in equation third, third नहीं, इक्वेशन थर्ड तो ये तो फोर्थ बनेगी और यहाँ पे बन जाएगी फाइव, ठीक है, फ्रॉम फाइव। एक एक स्टेप आगे चल गए ना, हाँ, तो यहीं पे पकड़ लिया हमने।
One two three four. Fifth equation, equation आप अपने अकॉर्डिंग कुछ भी रखो, ठीक है, जितनी बनानी है बनाओ। देखो क्वेश्चन को आसान करने के लिए जितने क्वेश्चन बनाने हैं बनाते रहो। एक्सप्रेशन दिखाओ अब कितना बन गया। इन इक्वेशन नंबर फोर क्या बना है expression, F equal to K, F equal to K, M की पावर कितना वन, ठीक है, वी की पावर कितना y, v की पावर y थी टू, एंड आर की पावर कितना z equal to minus one, ठीक है, ये है। अगर आप इसको यहाँ तक भी छोड़ना चाहते हो तो भी आपको पूरे मार्क्स मिलेंगे, नहीं तो देखो किसकी पावर अगर माइनस वन है तो वो कहाँ चला जाएगा, डिनोमिनेटर में लिखा जा सकता है। तो F इक्वल टू कितना आ जाएगा, और के एम सिंगल है, वी स्क्वायर है, अपॉन कितना आ जाएगा आर। तो centripetal force acts on an object during revolution around an circular orbit is given as F equal to K m v square upon R. Final, ठीक है, एक्सप्रेशन सामने। फिलहाल आज के लिए इतना है। एक क्वेश्चन मैंने आपको दे रखा है, उस क्वेश्चन को सॉल्व करना। कल की टाइमिंग्स आपको हम नोटिफिकेशन से मिल जाएगी। लिंक को जरूर शेयर कर दिया करो ताकि मैक्सिमम बच्चे उसको देख सकें, ठीक है। क्वेश्चन अच्छा है, दोबारा रिवीजन करना हो तो वीडियो को दोबारा देख लेना, स्टेप वाइज समझ लेना। प्रैक्टिस के लिए क्वेश्चन दे रखा है, कल हम दो तीन क्वेश्चन और सॉल्व कर लेंगे। कल ये प्रॉपर्टी खत्म हो जाएगी, तब इस चैप्टर के बस कुछ ही पॉइंट बच जाएँगे, एरर बस लास्ट टॉपिक, तो ये चैप्टर इस वीक क्या हो जाएगा, खत्म हो जाएगा। तो बेटा आप भी कितने के लिए थैंक यू, है ना, फिलहाल इतना बहुत है।